हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इस स्क्रीन पे मार्केट अभी आपका 16,250 के लेवल के करीब ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे आपको इधर कॉल ऑप्शंस दिख रहा होगा, इधर आपको पुट ऑप्शंस दिख रहा होगा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऑप्शंस का बेसिक भी बता देता हूँ, जिसको इन्फॉर्मेशन नहीं है उनको यहाँ पे आइडिया मिल जाएगा। अब यहाँ पे क्या, जिनको अब लग रहा है कि मार्केट यहाँ से आपका 16,300, 350, 400, 450, 500 यानी अपसाइड की तरफ जा सकता है, वो यहाँ पे क्या करेंगे, उनको अगर ऑप्शंस बाई करना होगा तो ये क्या करेंगे, वो यहाँ पे कॉल ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करेंगे। ठीक है, अब मार्केट आपका 16,250 के लेवल पे, जिनका व्यू निगेटिव है उनको लग रहा है कि मार्केट आपका 16,200, 150, 100, 16,000 के लेवल तक जा सकता है, वो क्या करेंगे, उनको अगर ऑप्शंस बाई करना हो वो क्या करेंगे, पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करेंगे। ठीक है, आपने मार्केट के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग कब पुट ऑप्शंस बाई करना, कब कॉल ऑप्शंस बाई करना, इसका आइडिया मिल गया होगा। जिनको बेसिक नहीं पता होगा वो पता कर लिए। लेकिन अगर आपका व्यू पॉजिटिव है, आप कॉल ऑप्शंस बाई करने के बारे में सोच रहे हैं, तो आपके पास यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शंस होगा। आप यहाँ पे 16,250 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर सकते हो, 16,000 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर सकते हो, 16,500 कॉल ऑप्शंस को बाई कर सकते हो। इसके बीच में बहुत सारा ऑप्शंस है, तो आप यहाँ पे किसको बाई करोगे और हमें क्यों बाई करना चाहिए वो भी आपको यहाँ पे आइडिया आना चाहिए। अगर आप ये सही सिलेक्शन नहीं कर पाते हैं तो आप सही तरीके से प्रॉफिट नहीं बना पाओगे मार्केट में। इससे पहले भी मैंने ऑप्शंस के ऊपर एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बोला था कि आप एक्सपायरी का सिलेक्शन कैसे करोगे, आपको कब वीकली एक्सपायरी में ट्रेड करना, कब मंथली एक्सपायरी में ट्रेड करना, दोनों में से कौन सा एक्सपायरी आपके लिए बेहतर होगा, उसके ऊपर हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। तो सबसे पहला काम क्या होता है, आपका एक्सपायरी सिलेक्ट करना, वीकली या मंथली, कब किस में ट्रेड करना। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। उसके बाद उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उसके बाद अगला काम क्या होता है, उसके बाद अगला काम होता है कि कॉल ऑप्शंस बाई करें तो वहाँ पे स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन, पुट ऑप्शंस बाई करें तो वहाँ पे स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन। कहने का मतलब है कि आप यहाँ पे in the money call options buy करें या फिर at the money call options buy करें या फिर ओटीएम यानी after the money call options buy करें, कब बाई करें। अब यहाँ पे देखिए in the money ATM OTM, बहुत सारे लोगों को आइडिया नहीं होगा, इसके ऊपर भी हमने वीडियो बना रखा है, लेकिन यहाँ पे छोटा सा मैं ओवरव्यू दे देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए आपका व्यू क्या है, आपका व्यू पॉजिटिव है, ठीक है। तो जो प्राइस आने वाला है यानी मार्केट आपका 16,250 के लेवल पे जो प्राइस आने वाला है वो क्या होगा, ओटीएम होगा, यानी ये सारा आपका क्या हो जाएगा, ये सारा आपका ओटीएम हो जाएगा। और जो प्राइस बीत चुका है, जहां से ऑलरेडी क्रॉस करके ऊपर आ गया, वो सारा क्या होगा, आईटीएम, यानी ये आपका आईटीएम हो जाएगा। इसको मैं थोड़ा सा सही तरीके से लिख देता हूँ, ये आपका हो जाएगा आईटीएम। और जहाँ पे प्राइस ट्रेड कर रहा है वो क्या होता, वो आपका एटीएम हो जाता। और पुट में भी एटीएम आपका सेम ही रहेगा। अब पुट में क्या होता है, प्राइस आपका ऊपर से नीचे आता है, यानी जो प्राइस बीत चुका वो क्या होगा, आईटीएम, यानी ये आपका बन जाएगा आईटीएम।
और ये बन जाएगा आपका ओटीएम। तो इस तरीके से आप ATM, ITM, OTM को फाइंड कर सकते हैं। यानी यहाँ पे हमें कौन सा कॉल ऑप्शंस बाई करना, अगर मेरा व्यू पॉजिटिव है तो हम in the money call options buy करें, एट द मनी बाई करें या फिर out of the money buy करें। अगर व्यू निगेटिव है तो in the money put options buy करें, एट द मनी या फिर out of the money put options buy करें, कौन सा बाई करें, ये सिलेक्शन करना बहुत जरूरी है और यही रियल चीज़ है जो आपको ऑप्शंस में प्रॉफिट बना के दे सकता है। बहुत सारे लोग ऑप्शंस में ट्रेड करना पहुंच जाते हैं लेकिन स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन सही तरीके से नहीं कर पाते हैं। एज ए रिजल्ट क्या होता है, उनको यहाँ पे नुकसान होता है। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कौन सा आपके लिए बेहतर रहेगा, in the money, at the money या फिर ओटीएम। चलिए इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हम in the money, at the money, OTM, call options या पुट ऑप्शंस का सिलेक्शन पे आएंगे। उससे पहले अगर आपको ऑप्शंस में ट्रेड करना है तो आपको मार्केट को लेके एक व्यू बनाना पड़ेगा। अगर मार्केट ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, वो आपको फाइंड करना पड़ेगा। अगर ऊपर जा रहा है तो कहाँ तक ऊपर जा सकता है वो भी आपको पता करना पड़ेगा, और नीचे का व्यू है तो मार्केट कहाँ तक नीचे जा सकता है उसका भी व्यू आपको बताना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करते हैं, हम चार्ट पे चलते हैं और छोटा सा व्यू हम वहाँ पे बना सकते हैं। और ये आप कैसे कर सकते हैं इसके ऊपर हमने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन मिलेगा, वो वीडियो आप जरूर देखिए, वहाँ से आपको आइडिया मिलेगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, उनको बहुत सारा वीडियो जो हम ऐसा बनाते हैं जो कि आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहता है, वो वीडियो आप तक सही टाइम पे नहीं पहुंच पाता है। एज ए रिजल्ट आप उस इन्फॉर्मेशन के बारे में अवेयर नहीं हो पाते हैं। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए। तो यहाँ पे अभी मार्केट आपका कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, 16,220 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पे आपका दो भी हो सकता है, दो लोग यहाँ पे ट्रेड करने वाले हो। एक लोग जो क्या करते हैं, जो वीकली एक्सपायरी के बेसिस पे ट्रेड करते हैं, जिसको हम लोग स्विंग ट्रेडर भी बोल सकते हैं। एक जो होते हैं जो आपका इंट्राडे में काम करते हैं, यानी वो क्या करते हैं, जो भी ऑप्शंस बाई करना रहता है आज बाई करते हैं और at the end of the market वो सेल करके चले जाते हैं, यानी वो यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड नहीं करते हैं। एक जो होते हैं कैरी फॉरवर्ड करते हैं, कैरी फॉरवर्ड नहीं करते हैं, यानी एक जो रहते हैं वो क्या काम करते हैं, एक्सपायरी टू एक्सपायरी काम करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम एक्सपायरी वाले पे बात करेंगे, जो लोग एक्सपायरी टू एक्सपायरी काम करते हैं उनके ऊपर बात करेंगे। उसके बाद हम इंट्राडे के ऊपर भी बात करेंगे, फिर आपको थोड़ा बहुत और कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि इंट्राडे में क्या करना। अब देखिए मार्केट यहाँ पे, अगर आपको यहाँ पे लग रहा है कि मार्केट आपका यहाँ से अपसाइड की तरफ जाएगा और 16,500 के लेवल पे जा सकता है। अब ये निकालने के पीछे बहुत सारे रीजन हो सकता है, आप ये मत समझिए कि मार्केट आपका 16,500 के लेवल पर जा सकता है। यहाँ पे जस्ट हमने एक एग्जांपल निकाला है। ठीक है, अगर आपको लग रहा है कि मार्केट 16,500 के लेवल तक जा सकता है, ठीक है, तो आप स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कैसे करोगे, आपके पास कितना फंड है वो भी आपको देखना पड़ेगा और उसके बेसिस पे आपको स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन भी करना पड़ेगा। चलिए ऑप्शंस पे आते हैं और यहाँ पे ध्यान देना है कि हम यहाँ पे क्या मान रहे हैं। यहाँ पे हम मान रहे हैं कि आपका एक्सपायरी जो होगा वो आपका सोलह पाँच सौ के लेवल पे हो सकता है। इंट्राडे वाला हम बाद में बात करेंगे, लेकिन हम मान रहे हैं कि एक्सपायरी तक ये सोलह पाँच सौ के लेवल पे पहुंच जाएगा और एक्सपायरी सोलह पाँच सौ या फिर उससे ऊपर के लेवल पे ही होगा। तो यहाँ पे हम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कैसे करेंगे, वापस से हम ऑप्शन चेन में आते हैं। मार्केट अभी आपका 16,250 के लेवल पे, ठीक है। हम क्या मान रहे हैं कि सोलह पाँच सौ के लेवल पे एक्सपायरी हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कैसे करेंगे, अगर हम यहाँ पे 16,300 के कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं, या फिर सबसे पहले यहाँ पे हम एट द मनी से उठाते हैं 16,200। अब यहाँ पे हमें ब्रेक इवन फाइंड करना पड़ेगा, यानी हमें प्रॉफिट कहाँ पे मिलेगा। ब्रेक इवन फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ता है, स्ट्राइक प्राइस प्लस प्रीमियम। सोलह दो सौ के कॉल ऑप्शंस को अगर हम बाई करते हैं तो हमें प्रॉफिट कहाँ से मिलना स्टार्ट होगा, 16,200 प्लस 131, यानी 16,331, यानी मार्केट अगर आपका 16,331 के ऊपर जाएगा तब यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। अगर हम 16,200 के कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं जिसका प्रीमियम 131 है, तो हमें कितना पैसा लगेगा, 131 into lot size that is 50। तो यहाँ पे अगर हम कैलकुलेट करें तो कितना लगेगा, तो यहाँ पे मुझे जो पैसा लगेगा वो 6,550 करीब, यानी अगर आपके पास 6,000 रुपीज़ है तो यहाँ पे आप 16,200 यानी एट द मनी के कॉल ऑप्शंस को बाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे प्रॉफिट कितना मिलेगा, मार्केट का व्यू कहाँ तक है, सोलह पाँच सौ। अगर मार्केट आपका इस लेवल तक आया, आपको प्रॉफिट कहाँ पे हो रहा है, सोलह तीन सौ इकतीस के बाद जितना भी पॉइंट ऊपर जाएगा आपको प्रॉफिट होगा, यानी 70 पॉइंट यहाँ पे और आपको 100 पॉइंट यहाँ, यानी टोटल आपको प्रॉफिट मिलेगा 170 इंटू इसको आप 50 कर लें, इतना आपको ओवरऑल प्रॉफिट मिलेगा, आपको ज़बरदस्त प्रॉफिट यहाँ पे मिलेगा अगर मार्केट आपका 16,500 के लेवल पे पहुंच गया तो। तो यहाँ पे अगर आप कैलकुलेशन करें तो यहाँ पे प्रॉफिट आपको मिलेगा 8,500 करीब, यानी अगर हम यहाँ पे 16,200 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर रहे हैं, यानी अगर यहाँ पे 6,550 रुपये पे कर रहे हैं, मार्केट जैसा हम सोच रहे हैं उसके अकॉर्डिंग रिएक्ट करता है, तो मुझे 8,500 का प्रॉफिट होगा, ठीक है। अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट नहीं जाता है तो मुझे नुकसान कितना होगा, ये पूरा का पूरा आपका नुकसान हो सकता है अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं तो, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम सोलह चार सौ के कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं, यानी मेरे पास इतना रुपये नहीं है, मेरे पास कम रुपये है, तो क्या करते हैं हम सोलह चार सौ कॉल ऑप्शंस को बाई करेंगे। यहाँ पे मेरा ब्रेक इवन पॉइंट क्या बनेगा, ब्रेक इवन पॉइंट बनेगा सोलह चार सौ प्लस पचास, यानी सोलह चार सौ पचास। अगर मेरा वही हुआ कि मार्केट 500 के लेवल पे आएगा तो मुझे प्रॉफिट कितना मिलेगा, 50 पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा। तो यहाँ पे आप 50 इंटू फिफ्टी कर दीजिए तो आपको मुझे प्रॉफिट होगा 2500 का, यानी 2500 का प्रॉफिट होगा। और मुझे पेमेंट कितना करना पड़ेगा, यानी इसको बाई करने के लिए पैसा कितना चाहिए, पैसा भी चाहिए हमें पच्चीस सौ, क्योंकि पचास रुपये का प्रीमियम भी है।
तो अगर यहाँ पे पच्चीस सौ लगाते हैं, ठीक है, इन्वेस्ट करते हैं और मार्केट मेरे फेवर में जाता है तो मुझे कितना मिलेगा, पच्चीस सौ मिलेगा। जबकि अगर हम पैंसठ सौ पैसा लगाते हैं और मार्केट मेरे फेवर में गया तो मुझे पचासी सौ मिलेगा। तो आप जितना पैसा लगाओगे प्रॉफिट भी आपको उतना ज़्यादा मिलेगा, जितना कम पैसा लगाओगे प्रॉफिट भी आपको उतना कम मिलेगा। लेकिन एट द सेम टाइम अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट जाता है तो यहाँ पे नुकसान भी कितना होगा, सिर्फ पच्चीस सौ का नुकसान होगा। जबकि अगर यहाँ पे मार्केट मेरे अगेंस्ट जाता है, स्टॉप लॉस यूज नहीं करते हैं, तो मेरा ये छः हज़ार पाँच सौ का नुकसान हो सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कर सकते हो। अगर आप ऊपर आओ, यहाँ पे आप सोलह पाँच सौ या फिर उससे ऊपर का स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे मुझे प्रॉफिट नहीं मिलेगा। अगर आप मार्केट के मूवमेंट को देखो तो लास्ट दो दिन तो मार्केट जो हाई टच कर रहा है वो सोलह चार सौ का ही हाई टच कर रहा है, यानी अब यहाँ पे हम अपना टारगेट प्राइस सौ पॉइंट घटाते हैं, यानी अब हमको लग रहा है कि मार्केट यहीं तक जाएगा, तब हम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कैसे करेंगे। अगर हम यहाँ पे सोलह तीन सौ का उठाते हैं, ठीक है, इसका प्रीमियम है एटी फाइव रुपीज़, तो यहाँ पे sixteen thousand three eighty five बनेगा, ब्रेक इवन पॉइंट बनेगा। सोलह चार सौ जाता है तो मुझे यहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा फिफ्टीन पॉइंट का, जबकि मुझे इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ेगा, एटी फाइव इंटू फिफ्टी, लगभग आपको फोर थाउजेंड टू हंड्रेड करीब यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। मिलेगा कितना, पंद्रह पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे आपको मिलेगा। ठीक है, वहीं अगर आप यहाँ पे सिक्सटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी के कॉल ऑप्शंस को बाई करते हो, इसका आपका ब्रेक इवन क्या बनेगा, sixteen thousand three fifty plus sixty three, यानी आपका सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड फिफ्टीन के करीब बनेगा, जबकि मेरा व्यू है कि मार्केट सोलह चार सौ के लेवल पे ही जाएगा। तो यहाँ पे हम सिक्सटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी के स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन नहीं करेंगे, हम किसका करेंगे, सोलह तीन सौ मिनिमम या फिर इससे नीचे का। अगर मेरे पास यहाँ पे आपका लगभग पैंतालीस सौ इससे पाँच हज़ार का रुपीज़ है तो यहाँ पे हम सोलह तीन सौ करेंगे, ज़्यादा है तो हम और नीचे जाएंगे क्योंकि वहाँ पे आपका प्रॉफिट और इंक्रीज हो सकता है, रिस्क भी इंक्रीज होगा लेकिन प्रॉफिट भी इंक्रीज होगा। तो इस तरीके से हम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कर सकते हैं कॉल साइड की तरफ और पुट साइड की तरफ। तो इस तरीके से आप सही स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कर सकते हैं। ये तो हो गया एक्सपायरी के लेवल पे, यानी हम मान के चल रहे हैं कि पार्टिकुलर लेवल पे निफ्टी एक्सपायरी करेगा और अभी एक्सपायरी का दो दिन ही बचा है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा हमें प्रीमियम यहाँ पे कम देखने को मिल रहा है, जबकि एक्सपायरी का तीन चार दिन बचेगा तो प्रीमियम आपको ज़्यादा दिखेगा। इस तरीके से आप ब्रेक इवन पॉइंट कैलकुलेट कर लो और आपको लगता है कि मार्केट कहाँ तक जा सकता है, उस पार्टिकुलर पॉइंट तक मुझे प्रॉफिट मिलना चाहिए। अब प्रॉफिट कम ज़्यादा वो अपने हिसाब से देख लीजिए, बाकी उस पार्टिकुलर पॉइंट पर मुझे प्रॉफिट मिलना चाहिए तब हम ये सब काम करेंगे। अब यहाँ पे अगर हम इंट्राडे लेवल के बेसिस पे बात करें, ठीक है, इंट्राडे लेवल पे काम अलग होता है क्योंकि यहाँ पे जो ऑप्शन का प्रीमियम का डीके होता है वो थोड़ा सा कम होता है। तो अगर आप इंट्राडे में काम करते हैं तो इंट्राडे में देखना पड़ेगा कि आपका व्यू क्या है। अगर आप इंट्राडे में ट्रेड करते हैं और आपको लगता है कि मार्केट जिस लेवल से हमने बाई किया वहाँ से सौ पॉइंट अपसाइड या डाउनसाइड मूव जा सकता है, पुट में बात करें तो डाउनसाइड, कॉल में बात करें तो अपसाइड। अगर आपको लगता है कि सौ पॉइंट का मूव दिखा सकता है मेरे फेवर में, तब आप क्या करो, तब आप यहाँ पे एट द मनी कॉल ऑप्शंस या पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करो। एट द मनी यानी जिस प्राइस पे मार्केट ट्रेड करा वो वाला आप कॉल या पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करो, क्योंकि अगर 100 पॉइंट का मूवमेंट दिखाएगा तो at the money call options आपका लगभग 40 से 50 पॉइंट का मूव दिखाएगा, यानी 40 से 50 पॉइंट का प्रॉफिट आपको बना के ये दे सकता है। तो हो गया। अगर 100 पॉइंट का मूव दिखाता है, उसके करीब दिखाता है, तो आपको एटीएम पे जाना है, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका प्रीमियम भी थोड़ा सा कम लगेगा, यानी कम पैसा लगेगा और प्रॉफिट भी थोड़ा सा कम होगा, लेकिन पैसा भी कम लगेगा और रिस्क भी थोड़ा सा कम है, यानी आपका यहाँ पे एक एवरेज रेंज मिल जाता है। आउट ऑफ द मनी में जाओगे तो ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिलेगा, हो सकता है प्रॉफिट मिले भी ना, इसलिए हम एटीएम पे जा रहे हैं। इन द मनी में जाओगे तो आपको प्रॉफिट ज़्यादा मिलेगा, लेकिन प्रीमियम भी ज़्यादा पे करना पड़ेगा। अगर वैसा नहीं हुआ तो आपको नुकसान भी ज़्यादा हो सकता है, इसलिए सारा कुछ का एवरेज मिला के हम क्या कर रहे हैं, एटीएम पे जाना प्रेफर करेंगे, ठीक है। वहीं अगर आपको लग रहा है कि मार्केट सिर्फ आपका 50 पॉइंट ही मूव करेगा आपके फेवर में या फिर 50 से नीचे, तो हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम इन द मनी कॉल या पुट ऑप्शंस में जाना प्रेफर करेंगे, क्योंकि अगर आप इन द मनी में जाओगे तो यहाँ पे आपको 50 पॉइंट के मूव पे एटलीस्ट 25 से 30 पॉइंट का मूव देखने को मिलेगा, और हम इंट्राडे में ट्रेड करते हैं तो एटलीस्ट 25 से 30 पॉइंट का प्रॉफिट मिलना चाहिए, तब जाके कुछ प्रॉफिट हमें मिलता हुआ दिखेगा। अदरवाइज 100-200 का प्रॉफिट लेके आपको कुछ नहीं मिलेगा, उतना तो आपको ब्रोकरेज ही कट जाएगा। इसलिए अगर आपको लग रहा है कि मार्केट आपके फेवर में सिर्फ 50 पॉइंट का मूव दिखा सकता है, मैं सिर्फ इंट्राडे की बात कर रहा हूँ, सेम डे एंट्री करना, सेम डे एग्जिट करना है, एक्सपायरी के लेवल पे बात नहीं कर रहा हूँ, तो आपको यहाँ पे इन द मनी बाई करना होगा, चाहे 50 पॉइंट जाओ या फिर 100 पॉइंट इन द मनी जा सकते हो, अपने हिसाब से देख सकते हो। अगर आपके पास उतना पैसा नहीं है कि आप इन द मनी ट्रेड ले सकते हो तो आप ट्रेड ही मत करो, आपको एटीएम या फिर ओटीएम में नहीं जाना। अगर आपका व्यू है कि मार्केट 50 पॉइंट मेरे फेवर मूव करेगा तो आप either in the money buy करो या नहीं तो ट्रेड मत करो, बेहतर है, नुकसान करने से बेहतर है कि आप ट्रेड मत करो, ठीक है। अब हमें ओटीएम पे कब जाना, अगर आपको लग रहा है कि मार्केट मिनिमम 200 पॉइंट का मूव दिखाएगा, और यहाँ पे आपको विक्स भी देखना, विक्स आपको क्या दिखाता है, मार्केट के वॉलेटिलिटी को दिखाता है। आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर देख सकते हैं, विक्स अगर आपका 25 से ऊपर है मतलब मार्केट में अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिलेगा और मार्केट आपका 200 पॉइंट का मूव दिखाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम ओटीएम पे जाना प्रेफर करेंगे, क्योंकि अगर ओटीएम आपका इन द मनी बन गया तो वो आपको क्या देगा, मैक्सिमम प्रॉफिट देगा। तो अगर मार्केट अभी आपका 16,200 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है, अगर लगता है कि मार्केट यहाँ से 200 पॉइंट ऊपर जाएगा यानी 16,400 के लेवल तक इंट्राडे में जा सकता है, तो यहाँ पे हम 16,300 जो आपका ओटीएम है उसको हम बाई करेंगे। तो उसके बाद ये आपका जब 16,400 पर जाएगा ये आपका इन द मनी बन जाएगा। फिर यहाँ पे आपको मैक्सिमम बेनिफिट देता हुआ दिखेगा। तो ऑप्शंस में मैक्सिमम बेनिफिट कब मिलता है, अगर आपको ओटीएम वो कन्वर्ट होके इन द मनी बन गया तो यही आपको पैसा का डबल करता है। आपने सुना होगा कि ऑप्शंस में एक दिन में पैसा आपका 2 गुना 3 गुना हो जाता है, यही तभी होता है जब ओटीएम आपका इन द मनी बन जाता है। तो लेकिन ये काम हम कब करना है, ये काम हम तब करेंगे जब मार्केट में हमें अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिलेगा, यानी हमें उम्मीद है कि मार्केट आपका 200-250 पॉइंट का मूव दिखाएगा, यानी एटलीस्ट 200 से ज़्यादा का मूव दिखाएगा, तब हम ओटीएम पे जाएंगे।
200 से कम का मूव दिखाएगा, यानी 100 से 150 करीब पॉइंट का मूव दिखाएगा, तो हम क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे एटीएम पे जाना प्रेफर करेंगे। और अगर आपका 100 से कम पॉइंट का मूव दिखा रहा है, यानी 80 से कम पॉइंट का मूव दिखा रहा है, तो फिर यहाँ पे हम इन द मनी पे जाना बात करेंगे। और ये हम किसके लिए बात करें, ये हम बात करें इंट्राडे के लिए, ठीक है। एक्सपायरी के ऊपर तो हमने ऑलरेडी बात कर लिया कि आपको ब्रेक इवन फाइंड करना है, ब्रेक इवन फाइंड कर लो और उसके बेसिस पे आपको क्या लगता है किस पॉइंट तक मार्केट जाएगा, और उस पॉइंट पे देख लो कि आपको कितना पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है। फिर आप एक्सपायरी टू एक्सपायरी के लिए स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कर सकते हो, इन द मनी जाना या एट द मनी जाना या ओटीएम जाना, वो आप काम कर सकते हो। बाकी इंट्राडे के लिए क्या करना वो भी आपको यहाँ पे क्लियर समझ में आ गया होगा। ये कॉन्सेप्ट बहुत जरूरी है आपको सीखना अगर आप ऑप्शंस ट्रेडिंग से बाई करके पैसा बनाना चाह रहे हो तो। बाई करके पैसा बनाना डिफिकल्ट है, लेकिन आप बना सकते हो अगर आपके पास सारा कुछ तैयारी है, सारा कुछ नॉलेज है तो। अदरवाइज बाइंग करके पैसा बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।